नमस्कार, मैं हूं अमित सिंह और आप देख रहे हैं First Bihar Jharkhand. बिहार के ऐसे शिक्षक जिन्होंने सक्षमता परीक्षा पास कर लिया है और कागज के सत्यापन में जो त्रुटि हो रही है, गड़बड़ी को लेकर के उनका सत्यापन नहीं हो पा रहा है, चाहे वो नाम को लेकर के हो, जन्मतिथि को लेकर के हो और फिर आधार कार्ड का सत्यापन नहीं हो पा रहा है, तो ऐसे शिक्षकों के लिए शिक्षा विभाग ने 4 नवंबर तक का समय दिया है कि ऐसे शिक्षक 4 नवंबर तक जो है आवेदन कर लें और अपने कागज का सत्यापन करा लें। यानी ऐसे शिक्षकों के लिए अब एक तरह से परेशानी जो थी वो टल गई है। आपको बता दें कि यानी आपको आवेदन करने के लिए अब जिला शिक्षा पदाधिकारी से संपर्क करना होगा। आपको अपना नाम, जन्मतिथि, लिंग, आधार संख्या और मोबाइल नंबर में सुधार के लिए आवेदन देना होगा। आपका आवेदन बिहार विद्यालय परीक्षा समिति की वेबसाइट पर अपलोड किया जाएगा। इसके बाद शिक्षकों द्वारा दी गई जानकारी के आधार पर ही आपका बायोमेट्रिक सत्यापन भी होगा। वहीं जिला शिक्षा पदाधिकारी इस पूरी प्रक्रिया की निगरानी करेंगे। वहीं निर्देश में यह भी स्पष्ट किया गया है कि आवेदन पत्र में टीचर द्वारा दी गई जानकारी बिल्कुल सही होनी चाहिए, क्योंकि इसमें किसी भी तरह की ओवरराइटिंग नहीं होनी चाहिए। क्योंकि देखिए, अगर ओवरराइटिंग होती है तो फिर वहाँ परेशानी होगी, तकनीक भी है और उसमें फिर लगेगा कि कहीं ना कहीं कुछ गड़बड़ी है। तो आप जब भी कुछ लिख रहे हैं, फॉर्म को फिलअप कर रहे हैं, भर रहे हैं, तो उसमें तमाम जो शिक्षक है वो ये ख्याल रखें कि उस कागजात में ओवरराइटिंग नहीं हो, क्योंकि ओवरराइटिंग अगर होगी तो फिर वो जो है वो खारिज कर दिया जाएगा, वो फिर स्वीकार नहीं किया जाएगा। इसके अलावा देखिए कि शिक्षक अभ्यर्थी अपनी लॉगिन जो है वो आईडी और पासवर्ड का उपयोग करके वेबसाइट पर लॉगिन कर सकते हैं और सही प्रमाण पत्र अपलोड कर सकते हैं। सक्षमता पास शिक्षकों को समय सीमा के भीतर आवेदन करना होगा। अगर ऐसा नहीं करते हैं तो आने वाले समय में उन्हें परेशानी का भी सामना करना पड़ सकता है। इसके अलावा आपको बता दें कि 13 सितंबर तक प्रथम सक्षमता परीक्षा के बाद काउंसलिंग जो हुई थी, इस दौरान जिन शिक्षकों के प्रमाण पत्र संदिग्ध भी पाए गए थे वे अब सही दस्तावेज भी अपलोड कर सकते हैं। इसके लिए बिहार विद्यालय परीक्षा समिति की वेबसाइट पर भी एक विकल्प दिया गया है। यानी कि ऐसे शिक्षक भी जिनके कागजात में कुछ संदिग्ध लग रहा था, ऐसा लग रहा था कि वो कहीं ना कहीं कुछ गड़बड़ियां हैं, तो वैसे शिक्षक भी जिन्होंने कागज़ सही से नहीं रख पाया, तो उनके लिए भी है कि वो ठीक ढंग से जो है कागज़ जो है रखें और उसको अपलोड करें। तो ये तमाम बातें हैं। लेकिन कुल मिलाकर के 4 नवंबर तक ये शिक्षा विभाग की तरफ से एक मोहलत दिया गया है ऐसे शिक्षकों के लिए जिन्होंने सक्षमता परीक्षा तो पास कर लिया है, लेकिन कुछ न कुछ त्रुटि के कारण जो है उनके कागजात जो है वो सही नहीं हुए और वो जो है सो निरस्त कर दिया गया है। तो ऐसे शिक्षक जो है अपना आवेदन करें और 4 नवंबर तक जो है वो आवेदन कर सकते हैं तमाम चीज़ों को सही करके। और जिनके कागजात में कुछ संदिग्ध पाया गया था, ऐसा लग रहा था कि वो गड़बड़ियां हैं, चाहे वो ओवरराइटिंग को लेकर के हो या कुछ और मसला हो, क्योंकि सबकी अपनी अपनी परेशानी है, किनको कहाँ दिक्कतें हुई हैं, कहीं किसी को नाम को लेकर के दिक्कत हुई है, किन्हीं शिक्षकों को जन्मतिथि को लेकर के परेशानी थी, तो तमाम ऐसे शिक्षक उनके लिए अभी वक्त है और 4 नवंबर को ये तमाम जो शिक्षक हैं वो आवेदन कर लें। और ऐसे शिक्षक जिनके कागजात में कुछ संदिग्ध लग रहा था वो भी जो है अब क्योंकि राज्य सरकार ने, शिक्षा विभाग ने एक ऐप जारी कर दिया है, तो वो भी जो है अपना वहाँ पर अपलोड करें। और तमाम अब मुश्किलें जो है शिक्षकों की, मुझे लगता है कि शिक्षा विभाग का जो अब जो निर्देश आया है इसके बाद ये तमाम जो मुश्किलें थी, जो तमाम परेशानी थी, जिसको लेकर के देखिए नियोजित शिक्षक के बीच ये चर्चा चल रही थी, लेकिन अब मुझे लगता है कि ये 4 नवंबर को ये तमाम परेशानी जो है शिक्षा विभाग शिक्षकों की जो है दूर कर देगी और ये 4 नवंबर का वक्त है, इसमें आप लोग सभी जो है आवेदन करिए। तो फिलहाल इस खबर में इतना ही, लेकिन दिन भर की तमाम खबरों को देखने के लिए आप देखते रहिए First Bihar Jharkhand.
नमस्कार, मैं रवि नारायण सिंह, आरपीआईए प्रदेश अध्यक्ष, आप सभी को धनतेरस, दीपावली, छठ महापर्व, भाई दूज एवं चित्रगुप्त पूजा की ढेर सारी शुभकामनाएं देता हूं। आपका भाई, आपका बेटा रवि नारायण सिंह सदैव आपके साथ है और इस महापर्वों के महीने को भगवान आपके लिए बहुत ही आनंदमय बनाए, यही मंगल कामना करता हूं। प्रणाम।
26 वर्षों में 17,000 से अधिक डॉक्टर बना चुका बिहार एवं झारखंड के छात्रों एवं अभिभावकों के बीच सर्वाधिक विश्वसनीय एवं लोकप्रिय संस्थान गोल, नेशंस लीडिंग इंस्टीट्यूट। हमारा विश्वास गोल के साथ।
भारतीय जनता पार्टी का सदस्य बनने के लिए आठ आठ शून्य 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 दो शून्य दो चार पर मिस्ड कॉल करें। निवेदक भारतीय जनता पार्टी बिहार।